So hello and welcome you all I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, जिसके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो वीडियो की शुरुआत करेंगे टाटा पावर के साथ। टाटा पावर की अगर हम बात करें तो लास्ट ट्रेडिंग सीजन स्टॉक में गिरावट नजर आई। पिछले पाँच दिनों से स्टॉक बैक टू बैक गिरता ही जा रहा था और जो बड़ी गिरावट इसमें आनी स्टार्ट हुई तीन सितंबर के बाद। तीन सितंबर से अब तक अगर आप देखोगे तो स्टॉक सत्रह रुपये से ज़्यादा गिर चुका है और पाँच दिन में जो गिरावट नज़र आती है वो चौदह रुपये के अराउंड तक की नज़र आती है। और वही अगर हम देखें तो टाटा पावर में अभी काफ़ी दिनों से कुछ नेगेटिव चीज़ें चल रही थी, बट उन नेगेटिव चीज़ों के बीच अभी अगर आप देखोगे तो एक पॉजिटिव चीज़ सामने आ रही है। मार्केट गिरा इसलिए भी स्टॉक में गिरावट रही है। तो अभी कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स जो है टाटा पावर में आ रही है, जिनके ऊपर आपको ध्यान देना चाहिए। तो यहाँ पर बात करते हैं एक बड़ी न्यूज़ की। Tata Power award contract worth rupees eleven thousand four hundred and eighty one crore to local suppliers in Odisha. तो यहाँ पर अगर देखें टाटा पावर ने एक बड़ा कॉन्ट्रैक्ट जो है साइन किया है। Tata Power lead Odisha discom have awarded contract worth 11,481 crore to local contractors and suppliers. तो जो लोकल कॉन्ट्रैक्टर कॉन्ट्रैक्टर्स एंड जो सप्लायर्स है ओडिशा में, तो उनके साथ यहाँ पर अगर देखिए ग्यारह हज़ार चार सौ इक्यासी करोड़ का जो है एक कॉन्ट्रैक्ट इनकी ओर से साइन किया गया। The joint ventures between Tata Power and Odisha government placed order worth eight thousand six hundred ninety crore with local M S M Es. तो यहाँ पर जो आठ हज़ार छः सौ नब्बे करोड़ के अराउंड तक का जो है लोकल एम एस एम ई के साथ यहाँ पर अगर देखें ये डील हुई। और साथ ही अगर हम बात करें दो हज़ार सात सौ इक्यानवे करोड़ नॉन एम एस एम ई के साथ यहाँ पर अगर देखें डील हुई है। तो एक काफ़ी बड़ी अगर देखें काफ़ी बड़ा डिस्ट्रीब्यूशन ऑपरेशन यहाँ पर जो है स्टेट पावर की ओर से चलाया जा रहा है। तो इसके ऊपर भी आपको ध्यान देना चाहिए। तो इसका एक पॉजिटिव इम्पैक्ट जो है एक पड़ेगा इस पर्टिकुलर शेयर के ऊपर और टाटा पावर में एक अच्छी ग्रोथ जो है देखने को मिल सकती है। तो इसके ऊपर आपको ध्यान देना चाहिए। यानी टाटा पावर में अगर देखें आने वाले टाइम में एक अच्छी ग्रोथ नज़र आ सकती है, अच्छे रिटर्न्स जो है हमें देखने को मिल सकते हैं। पिछले एक महीने की भी अगर हम बात करें तो स्टॉक में स्टार्टिंग में तो काफ़ी अच्छी बढ़त रही। चौदह अगस्त से लेके अगर हम बात करें तीन सितंबर तक की तो स्टॉक अट्ठाईस रुपये के अराउंड बढ़ गया। पर तीन सितंबर से स्टॉक में जो यहाँ पर चौदह अगस्त से लेके तीन सितंबर अट्ठाईस रुपये बढ़ा, इतने दिन में इतनी बढ़त रही और सिर्फ दो से तीन दिन के अंदर अंदर ही सत्रह रुपये शेयर गिर गया। और छः महीने में तो अगर अभी देखो साइडवेज ही है, एक साल की भी बात करें तो एक बढ़त के बाद ये साइडवेज ही नज़र आ रहा है। तो इसके लेवल्स पे भी हम एक नज़र डालेंगे आगे। उससे पहले हम बात कर लेते हैं सुजलॉन एनर्जी लिमिटेड की भी। सुजलॉन एनर्जी लिमिटेड की अगर हम बात करें तो लास्ट ट्रेडिंग सीजन स्टॉक में एक अच्छा गैप अप हुआ था, अच्छे रिटर्न्स मिले थे, बट मार्केट नेगेटिव रहा, उसकी वजह से स्टॉक में जो गिरावट है वो कंटिन्यू हुई। पर डरने वाली बात नहीं है, स्टॉक अगेन एक रिकवरी बता सकता है, क्योंकि हमें एक चीज़ पता चल गई है क्योंकि मार्केट गिरा इसलिए स्टॉक में गिरावट रही, बट मॉर्निंग में तो ये पॉजिटिव था, क्योंकि एक बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ जो है स्टॉक में आ रही थी। Seventy four point ninety five rupees के अराउंड अगर आप देखोगे क्लोजिंग मिली, वन पॉइंट जीरो फाइव रुपीज़ के अराउंड तक की गिरावट रही है। पिछले पाँच दिनों में कई सारे अपसाइड डाउन मोमेंटम रहे। एट स्टॉक अगर देखिए स्टार्टिंग में बढ़ता है, फिर गिरावट आती है, फिर बढ़त रहती है, फिर गिरावट, तो कई सारे अपसाइड डाउन मोमेंटम हम देखते आए हैं इस पर्टिकुलर शेयर में। और वही अगर हम बात करें यहाँ पर न्यूज़ की, तो Suzlon Energy makes Renom subsidiary after completing 51% acquisition for 400 crore. तो बिल्कुल 400 करोड़ के अराउंड तक की डील यहाँ पर हो गई, एक्विजिशन कंप्लीट यहाँ पर हुआ है। Suzlon has completed the acquisition of 51% of equity shares capital of Renom Energy Service Private Limited. Renom को, रिनोम को बिल्कुल एक्वायर कर रहे हैं और लगभग यहाँ पर अगर देखिए 76% स्टेक यहाँ पर जो है एक्वायर होगा। और वही अगर देखिए जो टोटल अमाउंट जो इसका रहेगा वो 660 करोड़ के अराउंड तक का रहेगा। तो एक बड़ी चीज़ जो है हमें सुजलॉन में भी देखने को मिल जाती है। अब बात करते हैं टाटा पावर के लेवल्स की, तो लेवल किस तरीके से काम कर रहे हैं और हमें किन पॉइंट्स के ऊपर ध्यान देना चाहिए, तो ये भी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। तो हम सर्च कर लेंगे यहाँ पर टाटा पावर, टाटा पावर। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर देख लेते हैं स्टॉक में क्या चीज़ें देखने को मिल रही है। जो लास्ट ट्रेडिंग सीजन्स हमने जो लेवल्स बनाए थे, जो वीडियोस में हमने डिस्कस किए थे, उन्हीं पॉइंट्स के अराउंड अगर आप देखो तो स्टॉक सपोर्ट ले रहा है। और बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें इसने काफ़ी हद तक टाइम स्पेंड किया, पहले यहाँ से एक ब्रेकडाउन रहा, फिर साइडवेज रहा, फिर एक फॉल आया, फिर साइडवेज है। तो या तो यहाँ से गिरावट रहेगी या फिर देखना होगा पॉजिटिव न्यूज़ यहाँ पर क्या इम्पैक्ट पड़ता है, पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ता है नेगेटिव। बट जो ये लेवल हमने बनाया इस लेवल पे पहले भी ये सपोर्ट ले चुका है, इस पॉइंट के ऊपर आप ध्यान दो। और वही चीज़ अगर हम वन आवर के टाइम फ्रेम पर भी देखें तो आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हो एक रेंज यहाँ पर ये बनाने की कोशिश कर रहा है। और वही अगर टू आवर के टाइम फ्रेम पर देखो तो स्टॉक में यहाँ से पूरे लेवल भी अगर मैं हटा दूँ, यहाँ से पूरे लेवल्स भी अगर हम हटा दें तो बिल्कुल यहाँ पर अगर आप देखोगे तो डाउन साइड की ओर से एक इंपॉर्टेंट लेवल मिल जाता है, ये वाला। ये लेवल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है टाटा पावर के लिए, क्योंकि इस पर्टिकुलर पॉइंट पे अगर आप ध्यान ध्यान से देखोगे तो मल्टीपल टाइम सपोर्ट मिल जाता है।
मल्टीपल टाइम अगर आप देखो, मैं यहाँ से इसे थ्री आवर का टाइम फ्रेम भी कर लूँ तो आपको एक चीज़ क्लियर हो जाएगी। तो मल्टीपल टाइम सपोर्ट जो है देखने का यहाँ पर मिलता है। स्टॉक ने यहाँ पर सपोर्ट लिया, फिर ऊपर की ओर गया था, फिर सपोर्ट लेके ऊपर की ओर गया, अगेन सपोर्ट लिया, अगेन सपोर्ट लिया और अगेन यहाँ पर आने की कोशिश कर सकते हैं। यानी 400 का जो लेवल है एक आईएमपी सपोर्ट का काम जो है ये लेवल करता है। तो 400 के लेवल पे सपोर्ट ले रहा है और ऊपर से हमने रेजिस्टेंस भी देखा, स्टॉक में हमने रेजिस्टेंस भी फेस किए हैं। इसे हम आ, कुछ बड़े टाइम फ्रेम पर जैसे फोर आवर के टाइम फ्रेम पर भी चेकआउट अगर करें तो यहाँ पर आपको क्लियर होगा कि ऊपर से अगर आप देखोगे तो हमने रेजिस्टेंस भी स्टॉक में देखे हैं। इस पर्टिकुलर रेंज से अगर आप देखोगे हमने गिरावट भी देखी है। तो यहाँ पर एक चीज़ क्लियर हो जाती है कि जो टाटा पावर है एक रेंज के अंदर काफ़ी टाइम से ये फंसा हुआ है, ठीक है। स्टॉक ऊपर जाता है, यहाँ पर आप देखो स्टॉक में अपसाइड जाता है, फिर गिरावट आती है, फिर ऊपर गया, फिर गिरा, फिर ऊपर गया, फिर गिरता है, फिर ऊपर गया। तो ऐसी चीज़ें हम देख रहे हैं। या तो ये सपोर्ट ब्रेक होके काफ़ी बड़ा फॉल जो है स्टॉक में कंटिन्यू होगा, या फिर रेजिस्टेंस ब्रेक होके काफ़ी बड़ी रैली हमें अपसाइड की ओर की देखने को मिलेगी। ये दो पॉइंट आपको ध्यान में रखने चाहिए और डे वन के टाइम फ्रेम पर भी आपको वही चीज़ देखने को मिल जाती है, क्योंकि स्टॉक में आप खुद भी देखो तो एक बड़ी रैली के बाद एक कंसोलिडेशन पीरियड में तो ब्रेकआउट के बाद यहाँ से एक अच्छे मोमेंटम, अच्छी तेजी स्टॉक में आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। एक बड़ी ग्रोथ जो है हमें देखने को यहाँ पर मिल सकती है। तो अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट स्टॉक की। नेक्स्ट शेयर जो है उसका नाम है सुजलॉन। सुजलॉन के लेवल्स के ऊपर भी हम एक बार ध्यान देंगे, सुजलॉन के लेवल किस तरीके से आ, काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर अगर देखें स्टॉक में एक बड़ी रैली हमने देखी, उसके बाद अभी की अगर हम बात करें तो स्टॉक काफ़ी हद तक साइडवेज चल रहा है और वन आवर के टाइम फ्रेम पर भी अगर आप देखोगे तो स्टॉक में एक प्रॉपर सेटअप बनाने की ये कोशिश कर रहा है। ऊपर से आ, पहले नीचे से अगर हम देखें तो एक सपोर्ट देखने को हमें मिल जाता है। इस पर्टिकुलर लेवल पे जो है ए शेयर सपोर्ट ले रहा है और ऊपर से भी अगर आप देखोगे तो स्टॉक जो है रेजिस्टेंस भी यहाँ पर फेस कर रहा है, एक रेजिस्टेंस भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो इन अपसाइड डाउन मोमेंटम के चलते शेयर में आपको वेट करना है एक प्रॉपर ब्रेकआउट का। तो यहाँ से जो ये लेवल है, जो रेंज है, अगर ये अपसाइड की ओर ब्रेक होती है तो एक अच्छी ग्रोथ रहेगी, बट अगर डाउन साइड की ओर ब्रेकडाउन रहा तो एक बड़े फॉल जो है स्टॉक में कंटिन्यू हो सकते हैं। तो ये जो लेवल है, जो रेंज है, एक इंपॉर्टेंट रेंज है, यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती है, क्योंकि बड़े टाइम फ्रेम पर भी अगर आप देखोगे सुजलॉन में तो बड़े टाइम फ्रेम पर भी एक बिल्कुल एक पॉल एंड एक फ्लैग टाइप पैटर्न ही बनता है। तो यहाँ से ब्रेकआउट मिला तो शेयर में एक बड़ी तेज़ी हमें देखने को मिल सकती है। तो वेट करेंगे आगे स्टॉक में क्या होता है। ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें डिस्कस कर ली है, तो आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो तो इनका एनालिसिस करना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। Thank you.